भारत माता की, भारत माता की, राम राम मंदले, अकलोज करानों कसे आवाद, पंड्री चया, विठोबाय चया, अकल कोट स्वामी समर्थया चया, सिद्देश्वराणी अहल्या भाई होलकर यांचया, धरतिला में बंदन करतो। महराष्टा के कुछ हिस्सों में, गुजरात के कुछ हिस्सों में, और और भी कुछ राज्यों में, तल अचानक जो मौसम बडला, आंधी तुफान में, तई लोगों की मृत्ति हो गई। किसानों के फसलों का भी जो नुक्सान हुआ है, उसकी भी जानकारी में ये मिल रही है। मैंने अपसरों को नर्देश दिया है, कि राज्य सरकारों से बात करके, जल्द से जल्द, हर संभव सहायता, आम जंग को पहुँचाई जाए। मैं आप सभी को आस्वस्त करता हूँ, कि सरकार पूरी तरह सम्वेदन सील है, और आपकी हर परिशानी में आपके साथ खड़ी है। जिनोंने अपने स्वजन खोये हैं, उन परिवारों के प्रतिवी मेरी सम्वेदना है। भाईयों बहनों, मैं सबसे पहले हमारे मुक्हमंत्री जी देवंद्र जी का भारिवेक्त करता हूँ, महा यूती के सभी नेताओं का भारिवेक्त करता हूँ, कि मुझे आज चुनाव की बात करने से पहले, महराष्ट के वरिष्ट नेता, जिनोंने पचास साल महराष्ट के लिए खपा दिये, उनके 75 साल पर विजेशी मोहते दादा पातील जी का, मुझे स्वागत सम्मान करने का अउसर मिला, मैं स्वयम को भागे साली मानता हूँ, क्योंकि सारवजनिक जीवन में, कोई किसी भी दल में क्यों न हो, अगर वो देश के लिए, समाज के लिए अपना जीवन खपाया है, तो उनके इस तपश्चा को, उनकी परिस्थ्रम को, हर किसी ने सम्मान करना चाहिए, और मेरा सवभाग है, क्या दादा का सम्मान करने का मुझे मौका मिला है, उत्तम स्वास्त तो हम सब देखी रहे हैं, लेकिन उत्तम स्वास्त के साथ, दिरगायू के साथ, वे हम सब का मारदर्शन करते रहें, महराष्ट की और देश की सेवा करते रहें, ये मैं हम सब की तरफ से, आज आपको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ, भाईयो बहनों, जो दिल्ली में बैठे हैं न, जो एर कंडिशन कमरों में बैठ करके हिसाब लगाते हैं, कि इसने इसको गले लगाया, तो ऐसा हो जाएगा, उसने इसके साथ हाथ मिलाया, तो ऐसा हो जाएगा, उसने इसकी सामने नजर मिलाई, तो ऐसा हो जाएगा, उन लोगों को पता नहीं है, धर्ती की सच्चाई क्या है ये केसर या सागर मुझे अब समझ में आया कि शरद्राव ने मैदान क्यों छोड़ दिया क्योंकि शरद्राव भी बड़े खिलाडी है वो समय से पहले हवा का रूख समझ जाते है और वो ऐसा कभी कुछ नहीं करते जिसके कार उनको उनके परिवार को खरोचा जाए और कोई बली चरजा तो चरजाए वो कभी अपने आपका नुक्षान नहीं होने देते और इसलिए मैदान छोड़ करके नव दो ग्यारा हो गए साथियों एक मजबूत और संबेदिन से सरकार का मतलब क्या होता है छत्रपती सिवाजी महाराज की धर्ती बहुत अच्छी तरह जानती है भारत को आगे बढ़ाने के लिए भारत को 21 सदी में नई उंचाई पर पहुचाने के लिए केंद्र में ऐसी ही मजबूत सरकार चाहिए चाहिए कि नहीं चाहिए अरे आप अपने गाउं में भी दीला डाला अगर पुलीस वाला आ जाता है तो आप पसंद करते हैं क्या आपको दम वाला पुलीस वाला लगता है कि नहीं लगता है लगता है कि नहीं लगता है अरे आपका बच्चा स्कूल में जाता है और मास्टर जी में दम ही नहीं है तो आप बच्चे को वहाँ पराना पसंद करते हैं क्या अच्छा आप स्टीचर चाहिए कि नहीं चाहिए भाईयों बहनों इतना बड़ा देश भी चलाना है तो मजबूत देश भी चाहिए मजबूत नेता भी चाहिए आपने 2014 में मुझे जो पूर्ण बहुमत दिया उसने मुझे ऐसी ताकत दी, ऐसा ताकत दी कि एक तरफ जहाँ देश के लिए बड़े बड़े फैसले ले पाया वहीं गरीब से गरीब के कल्यान के लिए भी पूरी शक्ती लगा कर काम कर पाया पांच साल मैंने किस तरह सरकार चलाई यह आपने देखा है अब आपको फिर से यह तै करना है कि देश को मजबूत सरकार देंगे या कमजोर सरकार हम सह लेंगे आप मुझे बताईए माढ़ा वालों को जर आप मुझे जबाब देंगे सब का जबाब चाहिए विराग जन सागर है सब जबाब देंगे बताईए माढ़ा वालों को मजबूत हिंदुस्तान चाहिए या मजबूर हिंदुस्तान चाहिए भारत को मजबूत कौन बनाएगा कौन मजबूत बनाएगा कौन मजबूत बनाएगा कौंगरेस रास्वादी कौंगरेस की महा मिलावत क्या भारत को मजबूत बना सकती है कभी बना सकती है जी नहीं यह मोदी कर पाया आप और हम मिलकर भारत में एक शक्तिशाली मजबुद भारत के लिए मजबुद सरकार भी बनाएंगे आपको सही हम मिलकर के मजबुद हिंदुस्तान बनाने का संकल्प करने के लिए इतनी भैंकर धूप में हम तप रहे हैं एक ऐसा हिंदुस्तान जिसकी तरफ आठ उठा कर देखने से पहले भी कोई सोच बार सोचेगा एक ऐसा हिंदुस्तान जो आतन के सर परस्तों को पाताल में खोच करके उन्हें सजा देगा एक ऐसा हिंदुस्तान जिसके साथ दुनिया के शक्तिसाली राष्ट भी कंदे से कंदा मिला करके चलने के लिए गर्वान उभवे करेंगे भाई और बैनो जब भारत के सपुदों ने जब भारत के सपुदों ने पाकिस्तान के बाला कोट में जाकर के आतंकियों के ठिकानों को बरबाद किया तो आपको गर्व हुआ के नहीं हुआ गर्व हुआ के नहीं हुआ आपको याद होगा 2014 के चुनाओं में मैं इक्षेत्र में आया था और उस समय में ने जन सभा में कहा था और शरद्राव को ललकारते हुए कहा था और मैंने कहा था शरद्राव जब सरकार में दम होती है तम नेता नहीं बोलते फोजियों की उंगली बोलती है फोजियों की उंगली चलती है गोलियों की बोचार होती है दुश्मनों के सीने चीर लेते है और तब शरद्राव बौखला गए थे उनको लग रहा था ये भाशन के लिए ठीक है करेगा क्या मोदी करके दिखाया कि नहीं दिखाया करके दिखाया कि नहीं दिखाया आप खुश हैं आपको संतोज हैं मेरी दिखा सही है मुझे ऐसा ही करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए 2014 में आपके आदेश के बाद आपके इच्छा के बाद आपके इस प्रधान सेवक ने देश की नीती और रीती बदल दिये है अब हम हमला होने के बाद महारास में कितने धमाके हो गए कितने शहरों में धमाके हो गए और मुंबई तो एक प्रकार से आतंक बादियों का स्वर्ग बना दिया गया था और बाद में सरकारों ने क्या किया कुछ कर पाए क्या आप ज़रा जवाब दीजिए कुछ कर पाए क्या चुप बैठे थे कर नहीं बैठे थे भाई ये बहनों अब हमला होने के बाद हम घर में गुश कर मारते हैं आपको नए भारत की नई रिती नई निती क्या यही रास्ता पसंद है के नहीं है यही रास्ता आपको मन्जूर है कि नहीं है लेकिन कुछ लोग कुछ राजनितिक दर है जिनको इससे भी तकलीफ हो रही है वो देश के वीर जवानों के पराक्रम पर सवाल उठा रहे हैं लेकिन आपका ये चौकेदार उन्हें कभी सफर नहीं होने देगा इनकी साजिसों और देशित के बीच मैं दिवार बन करके खड़ा हूँ और इसलिए मैं आप से आशिरवाद मांग रहा हूँ कि मुझे शक्ति दीजिए शत्रपति सिवाजी महराज की इस धर्ती से मुझे आशिरवाद चाहिए माता भवानी की इस धर्ती से मुझे आशिरवाद चाहिए विठोबा की इस धर्ती से मुझे आदा चाहिए आशिरवाद चाहिए आप जो बताएए आपका आशिरवाद मेरे साथ है भाई और भहनों अपनी इस करनी की वज़े से ही कुछ महाम मिलावती दलों पर देश का विश्वास पूरी तरह उठ गया है अर्थे बाद मैं ऐसा चुनाव देख रहा हूँ जहां जनता और सरकार और पहली बार देखा जा रहा है कि देश की जनता सरकार को वापिस करने के लिए वापिस लाने के लिए फिर से भिठाने के लिए मोदी के हाथ में फिर से देश देने के लिए जनता खुद प्रचार कर रही है अपने खर्चे से कर रही है अपनी समय दे रही है इतनी कड़ी धूप में बच्चे बुड़े माता बहने गाउं शैर लोग निकल पड़े हैं लोग घर घर जाकर मोदी को वोड़ देने के लिए कह रहे है साथियों आपका विश्वास ही तो मेरी पुझी है यही मैंने कमाया है मेरे पास और कोई कमाई नहीं है भाई और बहनों याद करिए पहले कितने गोताले होते थे और हम हिंदुस्तान वासी कितना शर्मशार होते थे आपके इस सेवक ने पांच साल सरकार चलाई है और कोई प्रष्टाचार का एक दाग नहीं लगा पाया है हाँ दीडी में सपने देखने वालों को जूट बोलने वालों को मैं रोक नहीं सकता जूट पर जूट बोलने वालों को रोकने के लिए मैं कोशिश भी नहीं करता हूँ साथियों इस प्रधान सेवक को आपका विश्वात मिला है आपके आशिरवात मिले है तभी काले धन और प्रष्टाचार पर सीधा वार मैंने किया है आपका साथ मिला तभी हजारों करोन रुपिय का कर्ज लेने वालों से देश के पसपैसे वसूल कर पाया हूँ आपका समर्थन मिला तभी साड़े तीन लाग से ज़्यादा फरजी कंपनियों को एक जाटके में बंद कर दी आपने मुझे हर फैसले का होंसला दिया तभी जो बमेंगाई आसमान को छू रही थी बिच्वे लिए मलाई खाते थे किसान मरता था उपभोगता मरता था और इनके चले चपाटे माल खाते थे उस मेंगाई को भी काबू करने का काम ये मोधी सरकार कर पाई है साथियो मुझ पर इस विश्वास के बीच दूसरी तरफ कॉंग्रेस एनसीपी और दूसरे महामिलावटी दलो पर अब इस वास भी लगातार बढ़ रहा है इसकी बड़ी वज़ा ये है कि ये सिर्फ एकी व्यक्ति के साथ लड़ रहे है अब ये हमारे सारे विरोधियों के बाशन सुनिये वो देश को कहां ले जाने है कुछ बताते नहीं अब तक उन्होंने 50-55 साल देश चलाया क्या किया बताते नहीं आने वाले 5 साल में क्या करेंगे बताते नहीं सिर्फ एक ही बात बोलते हैं बंगाल में जाओ वही सुनाई देगा उत्तर प्रदेश में जाओ वही सुनाई देगा करनाटक में जाओ वही सुनाई देगा महाराश्य में जाओ वही सुनाई देगा बारामती में जाओ वही सुनाई देगा मादा में जाओ वही सुनाई देगा क्या सुनाई देता है मोदी हटाओ मोदी हटाओ मोदी हटाओ मोदी हटाओ इन्होंने मोदी को हटाने का ही मुद्दा बना दिया है देश को दुनिया में गवर्व कैसे दिलाएंगे भारत की जैजेकार कैसे होगी इसकी इनके पास कोई सोच नहीं है हाल में आपने देखा है कि कैसे मुझे गाली देते देते कॉंग्रेस के नामदार अब एक पूरे समाज को गाली देने में जुड़ गए है नामदार ने पहले चौकिदारों को चोर कहा और जब चौकिदार सारे मैदान में आए और हर हिंदुस्तानी चौकिदार कहने लगा तो उनके मूँ पे ताला लग गया और अब मूठ चीपाते फिर रहे हैं अब जब चौकिदार चोर है मायमिला चला नहीं तो अब हर व्यक्ति यह बात बोल रहे हैं जिस कह रहे हैं कि जिसका भी नाम मोदी है वो सारे चोर क्यों है भाईयो बेहनों पिछड़ा होने की वज़े से हम पिछड़ों को अनेक बार ऐसी परेशानिया जिलनी पड़ी है अनेक बार कॉंग्रेस और उसके साथियों ने मेरी हैसियत बताने वाली मेरी जाती बताने वाली गालिया देने में कोई कमी नहीं रखी है लेकिन इस बार वो इससे भी आगे बर गए है अब पूरे पिछड़े समाज को ही चोर कहने लग गए है अरे मुझे गाली दो मैं कई वर्षों से बरदास करता है या हूँ कर लूँगा लेकिन चाहे चोकिदार हो समाज का पिछड़ा वर्ग हो बली तो पिडी तो सोची तो आधिवासी हो अगर किसी को भी आपने अपमानित करने के लिए चोड कहने की हिम्मत की तो मोदी बरदास्त नहीं करेगा ये देश बरबास्त नहीं करेगा कॉंग्रेस और उसके साथियों को भाईयों बहनों आप मुझे बताएगे ऐसी भासा बोलने वालों को आप सजा देंगे के नहीं देंगे सजा देंगे के नहीं देंगे सजा देंगे के नहीं देंगे बाईयों बहनों जो आज भी ये समझते हैं कि वो अपनी सल्तनत चला रहे हैं वो किसी पिछडे किसी दलीद किसी गरीब की परवा नहीं करवा सकते हैं साथियों मैं कल देख रहा था एक बार फिर शरद्राव ने मेरे परिवार होने और नहोने पर भी हमला शुरू कर दिया जाधियों परिवार व्यवस्ता हजारों साल से भारत के समाज की विशेष्टा है परिवार व्यवस्ता ये भारत की ताकत है भारत का गवरव है और दुनिया को सबसे बड़ी देन है लेकिन परिवार के विशे में शरत परवार को मोदी के बारे में बुरा से बुरा बोलने का हक है बड़े हैं मुझे उमर में उनको उनकी समझ और समस्कार के हिसाब से बोलने का हक भी है लेकिन मेरे देश वासियों मोदी आज जो जिन्दगी जी रहा है उसने भी परिवारों से ही प्रेणा ली है परिवार ही मेरी प्रेणा है बगसी का भी विस्तुत परिवार था वो मेरा मेरी प्रेणा है सुख देव का भी विस्तुत परिवार था वो मेरी प्रेणा है राज गुरू का भी विस्तुत परिवार था वो मेरी परिवार है चाफे कर बंदू का भी विशाल परिवार था वो मेरी परेणा है अरे महत्मा फूले का भी फूला फाला परिवार था वो भी मेरी परेणा है बाबा साम अम्बेर का भी विशाल परिवार था वो हमारा परेणा है अरे सरदार वलब बाई पटर का भी परिवार था वो हमारी प्रेड़ा है अरे वीर सावर का भी परिवार था वो हमारी प्रेड़ा है परिवारों की त्याग तपस्या से हमने प्रेणा ली है अरे शरद्राव आप और किसी से नहीं अकेले आपके गुरु ये श्वंत्राव चवान के परिवार से प्रेणा लेते तो भी पता चलता कि परिवार की भूमी का क्या होनी चाहिए सरद्राव मैं जानता हूँ आप मोदी के रास्ते पर नहीं चल सकते और वह आपके बस में नहीं आपकी ताकत के बार है लेकिन जो परिवार वाले महान महान परिवारों ने देश के लिए जीवन खपा दिया सब कुछ देश को नियोचावर कर दिया और जराव उन परिवारों से तो सीखिए लेकिन आप तो आपका तो मोडेल दिल्ली का एक खास परिवार है आप उनी से सीखते हैं उनी की सेवा में लगे रहते हैं बाई और बहनों बहुत गालिया पड़ी लेकिन इन गालियों की परवा किये बिना मैं पूरी इमानदारी से देश को आगे बढ़ाने के लिए देश के गरीबों को ससक्त करने के लिए दिन रात मेहनत कर रहा गरीबों को अपना पक्का घर देने की बात हो गर गर में मुप्त गैस कनेक्शन या फिर सौचाले मुप्त बिजली कनेक्शन हो एक काम हमने हमारी प्राथफिक तामे किये है गरीब को पाँच लाख उर्पियत तक के मुप्त इलाज की सुविधा भी और वो भी हिंदुस्तान में कहीं पर भी बड़े से बड़े अस्पताल में भी देने का काम मोधी सरकार ने किया है इसके अलावा यहां की कनेक्टिविटी हो यहां सिंचाई की व्यवस्ता हो इसके लिए पूरी इमानदारी से प्रयास किये जा रहे है साथियो देश के पांच करोड से जादा गन्ड़ा किसानों की चुनोतियों के 27 समाधान का भी हमारी सरकार निरंतर प्रयास कर रही है गन्ना किसानों के हितों को ध्यान में रखते हुए चीनी के आयात पर सो प्रतिशल सुल्क लगाया गया है चीनी निर्यात करने की भी अनुमती दे दी गई है गन्ने पर प्रतिक पिंटल जो अतिरिक्त मदद सरकार द्वारा दी जा रही है वो भी सीधे सीधे किसानों के खाते में जमा करने का फैसला हमने लिया है वरना पहले ये पैसे भी चीनी मलों को उनके हाथ में दिया जाता था और चीनी मिले मजा करती थी साथियों गन्ना किसानों का भला करने के लिए हम उनकी आय के साधन बढ़ा रहे हैं इसके तहट कई दुरगामी कदम भी उठाए गए है गन्ने से जिर्फ चीनी नहीं बने बल्कि उससे इथेनॉल भी बने बायो फ्यूल बने इसके लिए देश में इंफरस्टेक्चर तैयार किया जा रहा है सरकार द्वारा पैट्रोल में इथेलोल की ब्लेंडिंग को भी बढ़ाया गया है वैसे आपको बता दू यह टेक्नोलोजी यह कोई मोदी की आने के बाद पैदा नहीं हुए है अरे सरत पुवार जी जी सरकार में करशी मंत्री थे वहां भी यह कर सकते थे लेकिन उनको तो अपना चीनी की दुकाने चलाने में इंटरेस्ट था इसलिए उन्होंने किया नहीं उनको किसानों के परवा नहीं थी कि लेकिन इस वागय भी मुझे ही मिला है साथ के सरकार द्वारा देश के कृशी व्यपार में सुधार्पी किये जा रहे हैं ग्रामिन हाटों को बड़ी मंडियों फिर दुनिया के दूसरे बाजारों से जोडने का काम किया जा रहा है सरकार का प्रयास है कि किसानों को अपनी उपज बेचने के लिए बहुत दूर नहीं जाना पड़े इसके लिए देश के 22,000 ग्रामिन हाटों को विक्सित किया जा रहा है इन हाटों को इनाम प्लेटफरम के साथ जोड़ा जा रहा है चाथियों फार्मर प्रोडूशर और नेशन एप्पी ओ उसको बढ़ावा भी देने काम ने काम उठाया इन एप्पी ओ सरकारी समीतियों को हमने पूरी तरह इंकम टैस से छुट दे दी है इनकम टैक फ्री किया है किसान अपने उत्पाद में बैल्यू एडिशन कर पाएं मुल्य बूर्दि कर पाएं इस से भी उनकी आए बढ़ सके इसके लिए सरकार फूर्ड प्रोसेसिंग सेक्टर को भी बढ़ावा दे रही है फूर्ड प्रोसेसिंग में सो प्रतिशत एप्डियाई की मंजुरी दे जी गई है प्रधान मत्रिकिसान संप्रदा योजना के माद्यम से छे हजार करोर रुपिय से ज़्यादा इस खेत्र में निवेश किये जा रहे हैं भाई और बहनों 23 माई के बाद 23 माई को चुनाव का नतीजा आने वाला है 23 माई के बाद जो नई सरकार बनेगी फिर एक बार मोदी सरकार बनेगी उसमें हम पी एम किसान योजना का दाइरा भी बढ़ाने जा रहे हैं पहले जो पांच एकर की सिमा थी उसी भी हटा दिया जाएगा इन सभी प्रयासों से सभी सेथकरी समाज को बहुत लाब होना तैय है बाद योर बहनों एक बहुत बड़ा संकल्प हमने और लिया है 23 माई को जब फिर एक बार मोदी सरकार आएगी तब हम पानी के लिए एक विशेश जलशक्ति मंत्रालाई बनाएंगे एक मंत्री पुरी तरह पानी के लिए होगा एक पूरा विभाव पानी के काम के लिए होगा देश की अलग-अलग नदियों के पानी को समंदर के पानी को साप करके जरुरत बंद छेत्रों तक कैसे पहुँचाया जाए इसके लिए काम होगा मुझे उमीद है कि माड़ा जैसे देश के सुखागरस्ती अलाकों के लिए ये मंत्रा रहे बरदान साबित होगा साथियों मैं ये भी बताना चाहता हूँ मैं लंबे अर्से तक गुजरात का मुख्य मंत्री रहा हूँ वहाँ पर पानी की किलत यहां से भी बयानक है नदिया भी नहीं है अकेली नर्वदा और तापाय तापी नदी पर हम गुजरा करते हैं कच्छ रेगिस्तान है इधर रेगिस्तान है उधर पाकिस्तान है वहाँ पानी नहीं था हमने नर्वदा नदी से पानी उठाया पाइपलाइन से 400 किलोमेटर दोर कच्छ के रेगिस्तान तक पानी पहुचाया और वहां का किसान आज मैंगो दुनिया के बाजार में एक्सपोर्ट कर रहा है अगर मैं इतने छोटे से कारकाल में गुजरात में एक कर पाया तो यहां तो अपने आपको बड़े बड़े दिग्ज मानने वाले लोग इतने साल मुक्यमंति रहे इसी दर्ती से आये लेकिन आपको पानी नहीं पहुचा पाये भाईयों इसके लिए संबेदना होनी चाहिए दिल में दर्द होना चाहिए पानी सिरफ राजनीती का हथियार नहीं होना चाहिए साथियों 23 एप्रिल को कमल के फूट पर दबल बटन दबा कर आपको मजबूत और इमानदार सरकार के लिए वोट करना है नए भारत के लिए वोट करना है आपका एक एक वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा मैं एक नारा दूँगा आप लोग पूरी तारिक से नारा बोलेंगे बोलेंगे मैं ज़रा सभी से पूछना चाहता हूँ बोलेंगे आपको बोलना है चोकिदार बोलेंगे मैं नारा बोलूँगा आप बोलेंगे चोकिदार गावा गामात आहित गावा गामात आहित पत्तेक शहराथ अबाल वूद माता भगिने गरापरा गरांद शेताद रापतो तो बाग भगिच्याद मच्छी मार बांदव सुद्दा देशाचे नागरिक, सीमे वरेल जवान, डॉक्तर अभियंते, सिख्षक प्रध्यापक, लेखक पत्रेकार, कलावंत सुद्दा, शेतकरी कामगार, भुकांदार सुद्दा, वक्कील व्यापारी, माजे विद्यार्थि वित्र सुद्दा, भाई ये बहनो, इतनी बड़ी संख्या में आप हमें आश्रवाद देने आए, मैं आप ता रदे से बहुत बहुत आफार वेक्ता करता हूँ, और अब दिल्ली को समझ आ गया होगा, लहर कहां जा रही है, कितनी तेज हवा चल रही है, फिर एक बार कमल बनाने के लिए, भारत माता के, भारत माता के, भारत माता के, यून रहते कितनी है, वारत मैं एकूल रहते कूल रूया है, भारत माता कितनी साल दगनासर से बहुत आप हे लिए घडना से के विएら बहुत प्रश का बालता के विए भारत माता वे असरा हुत से के लिए आगके से म treasury से भारत माता कर पफोई ... झाल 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 झाल